आप देख सकते हैं याँ पर चूहों के लिए एक अलग से कैबिनेट बना के रखा हुआ है कैमरा बहुत जादा क्यों हिल रहा है इसका रीजन यही है कि मैं और मेरा साथी कैमरामेन बहुत जादा डर गएते चूहों को लेके चारों की संख्या में चूहे होंगे और कुछ च खत्रों का खिलाड़ी वाह मेरे भाई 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 मेरी तो हार्ट बीटी फेल हो जाती है तो हार्ट अटैक आजार चूहा देखके और यह बंदा चूहों पकड़के लेके आ गया भाई हिंदू संस्कृति की पहचान ओम डोरिया ब्लॉक सब्सक्राइब करें और मंदिर भवन जितना सुंदर बाहर से देखने को मिल रहा है उतना ही सुंदर आपको अंदर से देखने को मिलेगा परंतु मंदिर में जाने से पहले हमें कुछ यहाँ पर सूचना है जो पढ़ना बहुत ज़्यादा आवश्यक है तो सूचना की तरफ हम जाते हैं तो होते हैं मतलब कर्वे यानी चूहे राजिस्तान में जो कर्वे होते हैं उनको चूहों के नाम से जाना जाता है और करनी माता मंदिर में तो चूहे की की स्मेल आ जाएगी आप देख सकते हैं यापर चूहों के लिए एक अलग से कैबिनेट बनाके रखा हुआ है और इन चूहों को यहां पर चना गिहूं बाजरा मक्का गुर और एतियादी दान भेट किया जाता है और इनी से बाद में परशाद भी बनता है मंदिर में जाने क क्यों हिल रहा है इसका रीजन यही है कि मैं और मेरा साथी कामरामेन बहुत जादा डर गए थे चूहों को लेके क्योंकि चूहे जो थे वो हमारे पैरो के उपर से भाग रहे थे और मैं और कैमरामेन इतना जादा डर गए कि वाइस नॉजब भी मैं घर पर आगे मुझे कर ग्राउंड तक जा रहे हैं और दिवारों में से होते हुए मंदिर के अंदर भी जा रहे हैं इन्हीं टनल में से होते हुए चुहे अंदर बाहर जाते हैं मंदिर के और जैसा आप देख पा रहे हैं कि मंदिर के बाहर कितने चुहे हैं और मंदिर के अंदर भी इससे भी जाद प्लस होगी और यह चूहे इतने सारे हैं यहां पर यार मैं तो बहुत ज़्यादा डर गया हैं चूहों को लेकर परवेश कर रहा था पर आप देख पा रहूंगा हमारे बीच में यहां पर एक खत्रों का खिलाडी का मैं नाम आगे लूँगा वीडियो में पर अभी हम लेकर इतना डर गया था गाइस मेरे दिल मतलब बहुत ज़्यादा धगदग कर रहा था मैं तो एक बार गिर भी गया कैमरा लेके और देख पा रहे हैं यह चूहा कैसे जाली के उपर बैठा है ठंड में यहां पर बहुत ज़्यादा वैसे चूहे बहुत पैर होते हैं पर एक्श का चूहा भेट करना पड़ता है मरने के बाद और चूहों की खान पान की बात की जाए तो यहां पर यह भाई सुबाश शाम चूहों की देखबाल करते हैं और चूहों की देखबाल करने के लिए यहां पर यह हजारों की संख्या में चूहे होंगे और कुछ चूहे यहां पर अंडर्गाउंड है जो टनल्स में आपको दिखाई थी वो टनल्स यहां से होती हुई मंदिर के नीचे जाती है उसमें भी अभी लगबख कम से कम दो से धाई जार चूहे होंगे आप देख सकते हैं कि यहां पर यह जो बगल से नालियो जैसी वो जा रही है उसके अंदर पानी नहीं गाई उसके अंदर दूद डाला गया है चूहों के लिए और चूहें यहां पर दूद पीते हैं चना खाते हैं मक्का खाते हैं और जो भी फिर बाद में बच जाता है उसी का मिक्स करके परसाध बनता है और जो भी मतलब यहाँ पर भक्त प्रेमी आते हैं वो चूहों का जूटा भी खा लेते हैं ऐसा मानते हैं कि यह सब करनी माता का परशाद है और यह जिस खत्रों के खिलाड़ी यही है देखो यार इसको मैं मोदी जी से सैटी फिकिट दुलूआ हुआ भाई मोदी जी से छोड़ो इसको अक्से गुमार के साथ खड़ा करके मैं वोलूँआ ये जीता सीजन 2023 खत्रों का खिलाडी वाँ मेरे भाई भाई मेरी तो हार्ट मीटी फेल हो जाती है यार चूहा देखके और ये बंदा चूहो को पकड़के लेके आ गया भाई देखो यार मतलब भाई रहने दे यार क्या जरूर है तरुकर चूहो के बीच में जाने के यार वीडियो ब खड़ लेगा भाई यार सुधर जाओ भाई कैमरा मैं तो उठके भागी गया था लगबग यहां से फिर भी मैंने कंट्रोल करके उससे बोला वीडियो बनवाने के लिए यहीं डैस्ट नॉक से पास में स्थित है यहां पर यह एक म्यूजियम बना रखका जिसमें करनी मात कि सभी पर्ति भाव को दर्शाये गए आर इस परति भाव को दर्शाने जो गई थी इसमें के लिए आप होईजा हूं यास It nail आप देख सकते हैं कि करनी माता होगी इतनी सारी परतिभाई अपने पिता को जीवन दान देते हुए और यह करनी माता ने जब अपने पिता को जीवन दान देता उस परतिभाई को यहां पर अभी तक दर्शा रखा है आप देख सकते हैं सेर से लड़ता हुआ है कि यहां पर और उमीद कर रहा हूं मेरी वीडियो बहुत जादा पसंद आएगी यार और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो यार अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे राम परिवार के साथ जुड़िए यह डोरिया व्लॉग आपको ऐसे ही दूर दूर के सब्सक्राइब करेंगे और मेरा चैनल को लाइक करेंगे तो मुझे पता लगएगा मेरी वीडियो सापको अच्छी लग रही है तो मैं आपको दिखाऊंगा यह गव माते के यहां पर शेयर है जो गव मातों को मारने वाला है पर यहां पर यह रक्षा वन विवाक से मतलब